नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं marwadi media। Rajasthan की दो विधानसभा सीटों पर शांतिपूर्ण तरीके से मतदान तो संपन्न हो चुके हैं, लेकिन सभी पार्टियों के प्रत्याशियों के मन में अशांति फैली हुई है। इन प्रत्याशियों के मन की उलझन 24 तारीख को ही दूर होगी। 24 तारीख को नतीजे आएंगे और 27 तारीख को Diwali है। अब देखते हैं किसकी मनेगी धमाकेदार Diwali और किस प्रत्याशी को हार का सामना करके Diwali फीकी ही मनानी पड़ेगी। मंडावा और खींवसर में upchunav संपन्न होने के बाद विश्व प्रसिद्ध phalodi सट्टा बाजार भी अब सक्रिय हो चुका है और अपनी भविष्यवाणी भी कर दी है। चलिए इन दो सीट यानी कि मंडावा और खींवसर को लेकर क्या मानना है फलौदी के मशहूर सट्टे बाजार का। फलौदी के सट्टे बाजार की माने तो मंडावा की सीट पर बड़ा ही रोचक मुकाबला होने वाला है। एग्जिट पोल मंडावा में बीजेपी का पलड़ा भारी बता रहा है तो दूसरी तरफ फलौदी का सट्टा बाजार कांग्रेस प्रत्याशी रीटा चौधरी का पलड़ा भारी बता रहा है। अब बात करते हैं खींवसर की। खींवसर में अब की बार वोटिंग कम हुई है। 2018 में 75% के आसपास मतदान हुआ था, लेकिन 2019 में खींवसर में 13% कम मतदान हुआ है। मात्र 62% के आसपास ही मतदान हुआ है। यह 13% का कोई मामूली अंतर नहीं है, इसलिए दोनों प्रत्याशियों को कहीं ना कहीं ये चिंता जरूर सता रही होगी कि ये 13% वोटर कहीं जीत हार का आंकड़ा तय न कर दे। फिर भी फलौदी के सट्टे बाजार की माने तो खींवसर में राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी और बीजेपी के संयुक्त प्रत्याशी नारायण बेनीवाल का पलड़ा भारी है।